Hello friend, welcome to my channel Choti Si Rasoi. आज मैं आप सभी के लिए लेके आई हूँ सफ़ेद मटर का Ghugni की रेसिपी, जिसे बनाना बहुत आसान है और इसमें एक लास्ट में एक मसाला डाला जाएगा जिससे इसका टेस्ट कई गुना बढ़ जाएगा। आप सोचते रहिए कि वो मसाला क्या है और इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। और गारंटी है, एक बार अगर आप इसे इस तरह से बनाएंगे, एक तो जल्दी बन जाएगी, ऊपर से खाने में इतना ज़्यादा टेस्टी लगेगा। इसे चावल के साथ खाइए, चाट बना के कोई कैसे भी आप बना के खा सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने 250 ग्राम मटर लिया है, उसको ओवरनाइट भिगो लिया था। अब मैं इसको पका रही हूँ। तो कुकर में उसके ऊपर तक पानी डाल दे रही हूँ। इसमें हम नमक डाल देंगे। तो एक चम्मच के आसपास नमक डाला है, दो पिंच मैंने सोडा डाला है। इससे मटर गल जाती है, अगर पुरानी भी रहती है तो गल जाती है। उसके बाद ढक्कन लगाकर हम इसे मीडियम फ्लेम पे तीन से चार सीटी आने तक पका लेंगे। कुछ मटर जल्दी गलती है तो तीन तीन सीटी के बाद आप एक बार खोल के चेक कर लीजिएगा। अगर कम पके तो वापस से आप पका सकते हैं। जब तक ये साइड में पक रहा है तब तक मैंने यहाँ पे एक आलू को इस तरह से तल लिया है लाल करके कढ़ाई में। तो इसको अच्छा गोल्डन होने तक आप इसे छोटे छोटे टुकड़ों में एक आलू को मैंने कट करके फ्राई करके ले लिया है। अब हम इसमें तड़का लगा देंगे उसी तेल में। तो एक छोटा चम्मच के आसपास जीरा, एक से दो लाल मिर्च, थोड़े से मैंने दालचीनी के टुकड़े, दो तेज़पत्ता, थोड़ा सा हींग डाला है। उसके बाद हम इसमें दो बड़े साइज़ के प्याज को ऐसे लंबे लंबे कट करके डाले हैं। थोड़ा सा प्याज ज़्यादा ही डालिएगा, अच्छा लगता है। तो ढाई सौ ग्राम में कम से कम आपको दो प्याज लग जाएगी। उसको हम भूनेंगे और थोड़ा सा नमक भी मैं डाल दे रही हूँ। नमक याद रखिएगा, हमने छोला में भी डाला है, यहाँ पे भी डाला है। तो लास्ट में आप टेस्ट करके नमक ऐड कीजिएगा। नमक डालने से प्याज हमारा जल्दी गल जाएगा, इसके लिए मैंने इसमें भी थोड़ा सा नमक डाला है। और देख रहे हैं हल्का सा ये सॉफ्ट भी हो गया है। हरी मिर्ची भी इसमें काट के हम डाल देंगे। आप तीखा जैसा खाते हैं बिल्कुल उसी हिसाब से बनाइएगा। यहाँ पे मैंने एक इंच अदरक के टुकड़े को लिया था, एक छोटा चम्मच मैंने जीरा, आधा छोटा चम्मच मैंने काली मिर्च और आठ से दस लहसुन की कलियों को मैंने सिलवट्टे पे पीस के लिया है। आप मिक्सी के जार में भी पीस के ले लें। तो यहाँ पे इसका मैंने मसाला तैयार करके इसमें डाला है। तो इसे भी हम अच्छे से भून लेंगे। एक दो मिनट तक आप भून लीजिए। उसके बाद आप इसमें एक कटा हुआ टमाटर डाल देंगे। अभी टमाटर बहुत महंगा है तो मैंने एक ही डाला है, आप दो भी डाल सकते हैं, इससे हल्की खटासी आती है, बट अभी मैंने एक ही डाला है। इसमें हम हल्दी डाल देंगे, एक छोटा चम्मच के आसपास हल्दी पड़ेगा। एक चम्मच भर के हमने यहाँ पे धनिया का पाउडर डाला है, जिसमें थोड़ी मेरी मिर्च और लहसुन भी मिक्स है, मैं वही वाला यूज़ कर रही हूँ। मिर्ची अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालें। आधा छोटा चम्मच Garam masala डालें और एक छोटा चम्मच के आसपास मैं कश्मीरी लाल मिर्च डाल रही हूँ, इससे कलर बहुत अच्छा आएगा। तो मिर्च आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं, लेकिन क्योंकि मेरे धनिया के मसाले में भी था तो मैंने यहाँ पे कम डाला है। इन सबको हम अच्छे से भून लेंगे और थोड़ा सा ज़रूरत पड़े तो पानी भी डाल दीजिएगा, जिससे कि टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। मटर भी हमारा गल गया है, अब हमारा मसाला भी अच्छे से भून गया है। देख रहे हो हल्का हल्का सा और तेल छोड़ने लगा है, मतलब इतना ज़्यादा तेल तो नहीं था क्वांटिटी के हिसाब से, लेकिन फिर भी वो अब चिपक नहीं रहा है तले में। अब आलू डाल देंगे, भुना हुआ जो हमारा आलू था उसको डाल के दो मिनट के लिए ऐसे चला लेंगे। और अब हमारा मटर डाल देंगे। तो उबला हुआ मटर हमने डाल दिया है, बहुत ज़्यादा गला हुआ भी नहीं है ये और बहुत ज़्यादा कड़क भी नहीं है, जैसा हम लोग को चाहिए रहता है बिल्कुल वैसा ही है। इसमें दाने भी पते चलेंगे इसके और ये एकदम मैसी भी नहीं है। तो इसमें हम पानी डाल देंगे। तो आपको कितनी ग्रेवी चाहिए, किस हिसाब से खाना है, उस हिसाब से इसमें पानी डाल दें। हम इसको आज चावल के साथ खाने वाले हैं तो हल्का सा हल्का सा पतला रखेंगे और इसको पाँच दस मिनट के लिए पकाएंगे। उसके बाद लास्ट में मैंने इसमें डाला जो मसाला था वो है Pani Puri masala. डेढ़ चम्मच आप लास्ट में Pani Puri masala डाल दीजिएगा और इसमें भी नमक होता है तो टेस्ट करके ही डालिएगा ध्यान से। इससे इसमें फ्लेवर बहुत अच्छा आता है, एक चाट का फ्लेवर आ जाता है, पुदीने का फ्लेवर आ जाता है, काला नमक सब कुछ रहता है उसके अंदर, जीरा पाउडर भुना हुआ तो वो आता है। और इसका आप चाट बना के खाइए या फिर कैसे भी, इसमें इतना अच्छा टेस्ट आएगा कि आप एक बार ज़रूर डाल के देखिएगा लास्ट में। अब मैं इसमें हरा धनिया ऊपर डाल के इसको ढककर दो मिनट के लिए छोड़ दूँगी। गैस को हम बंद कर देंगे क्योंकि ये पक चुका है अब। तो इसे बनाइए, खाइए और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, कमेंट ज़रूर कीजिएगा, सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। बेल आइकन को भी ज़रूर दबा लीजिएगा जिससे मेरा वीडियो का नोटिफिकेशन मिले।